अभी आपने जो बैग देखा है उसकी मैं कटिंग आपको बताती हूं तिलपल कलर में है बनने पर बहुत सुन्दर लगता है यह देखिए ऐसे दो पीसे मैंने लिये है उसको रेकोरेट करने के लिए अच्छा बनाने के लिए यह देखिए ऐसे मैंने ब्लैक और रिड़ दो और कलर यह ऐसे फोल्ड करके इसको यह यहां पर साइड से ऐसे लगा दिया है कि इस तरह यह लगाऊंगे यह देखिए बीच में इसको ऐसे इसको लगाने के लिए मैंने पहले से ही यह ऐसे फोल्ड करके यह ऐसे लगा दूंगी इधर से फोल्ड करूंगी इधर से मैं आपको इस मताती हूं लगा यह देखिए इस तरह मैंने इसको जोड़ लिया है बाद में इस तरह कपड़े जो होंगी उसको कटिंग कर दूंगी यह देखिए ऐसे लगाने में आराम रहता है कप्डे को इसको कटिंग कर ली है कटिंग करने के बाद यह देखिए तोनों पीसे ऐसे तयार हो गए हैं अब यह देखिए इस में मैं वाइट अंदर अस्तर लगाऊंगी थोड़ा बड़ा रखूंगी बार में कटिंग करके निकाल दूंगी मैं यह साइड पट्टी लगाऊंगी इसी को मैंने यह से डबल कर लिया है यह उसी को फोल्ड करके ऐसे बना लिया है यह देखिए हैंडल को तयार कर लिया है मैंने इसका पाइपिन लगाऊंगी यह देखिए चैन को ऐसे कपड़े के साइद रखेंगे और धीरे धीरे अराम से बराबर से चिलाई करते हुए लाश्ट में लगभग एक पॉंच इंच पे छोड़ दीजिए उसको क्योंकि वहाँ पे बाद में शिलाई करने में अराम रहता है उस पे बराबर से यह ऐसे अस्तर को रखके सेम शिलाई की उपर शिलाई कर लीजिए इसको भी बाद में थोड़ा छोड़ देंगे और उसको बैक साइट करके उपर से ऐसे सिलाई लगा देंगे ऐसे देखने में भी अच्छा लगता है और डबल चैन पे सिलाई हो जाती है थोड़ा बाद में छोड़ना न भूलिए क्योंकि बाद में पाइपीन लगाने में अराम रहता है यह देखिए जितना चैन उधर आपका चुटा हुआ है उतना नाप कर इधर पहले छोड़के फिर सिलाई लगानी है कम जादा नहीं होना चाहिए यह देखिए ऐसे दोनों पल्ले दोनों रखने पे बराबर आएंगे अब मैं यह आपको हैंडल लगाना बता रही हूँ दोनों साइड मैंने चार चार इंच छोड़के फिर बीच से लगाया हुआ है यह देखिए आप चाहे तो अपने हिसाब से छोटा बड़ा कम जादा कर सकते हैं उपर की साइड मैंने तिन चार सिलाई लगा दी है इस तरब मैंने दोनों तरब इसको जोईन कर लिया है आप किसी भी कपड़े का बना सकते हैं किसी भी कपड़े का किसी भी कलर का मैंने इसमें पोम नहीं लगाया है अस्तर को ही मैंने डबल कर दिया है यह देखिए मैंने थोड़े उपर से जड़ा फोल्ड करके इसको एक अंदर की साइड विदायूट जिप पॉकेट भी लगाया हुआ है बराबर से रखके इसको दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है उपर नहीं लगाऊंगी ये देखिए देखिए दोनों में हैंडल जीप लगके ये पूरा तयार हो गया अब मैं आपको बगल की पट्टी लगाना बता रही हूँ एक इंच उपर छोड़के फिर पट्टी लगानी है उपर साइड एक इंच छोड़ देंगी दोनों तरफ से ये देखिए इसको चारों तरफ से लगाना है अब उपर जो इस्ट्रा कपड़े होंगे उसको काटके निकाल दूगे ये देखिए काटके निकाल दिया है और थोड़ा अंदर को फोल्ड करके ये इस तरह थोड़ा छोड़के उपर से जोइन कर दिया है अब सेम उसी तरह मैं पाइपिन लगाऊंगी सेम सिलाई के उपर लगाईए तो अच्छा दिखता है सिलाई नहीं दिखती है ये देखिए कार्नर पे थोड़ा ध्यान रखना है उसको अब उल्टा करके इस तरह इस तरह से थोड़ा धीरे धीरे लगाएंगे तो अराम से सफाई से बन जाएगा ये नहीं तो बीच में प्लेट आने लगती है कार्नर पे थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा पाइपीन को ऊपर नहीं छोड़ेंगे पाइपीन को पूरा ये देखिए अब ये दोनों तरब तयार हो गया अब मैं इसको चैन पैक करने के लिए बना रही हो लगभग तीन ढाई तीन इंच का फोल्ड करके अब ये देखिए मैं इसमें रनर डाल के इसको अभी जो छोटा पीस मैंने त्यार किया था उससे पैक कर दोंगे तीन-चार सिलाई लगा दीजिए ये देखिए अब ये तैयार हो गया आप किसी भी कपड़े का बना सकते हैं तीन कलर चैन आप किसी भी कपड़े का बना सकते हैं